और ऊपर से Naatu Naatu इस सॉन्ग का Best Original Song का अवार्ड उसे मिलना, इसमें एक विशेष बात और भी आप देखिए कि ये एक ऐसा सॉन्ग है, दूर दूर तक भी मुझे तो नहीं याद आ रहा कि मैंने किसी बॉलीवुड की फिल्म में वो देखा हो। Naatu Naatu इस गाने को ये अवार्ड मिलना, ये पूरे के पूरे बॉलीवुड के मुंह पर एक करारा तमाचा है। और उससे भी बड़ा करारा तमाचा ये है कि इस अवार्ड फंक्शन में SS Rajamouli जी, ओम नारायण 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 नारायण, सब मित्रों को राम राम। दोस्तों कैसे हैं आप सब? दोस्तों जैसा कि कल रात को मैंने आप सभी मित्रों को सूचित किया था कि RRR आज इतिहास रचने वाली है और फाइनली RRR ने वो इतिहास रच दिया है। Golden Globe Awards 2023, 80वें Golden Globe Awards में RRR को Best Original Song का अवार्ड मिला है Naatu Naatu इस गाने के लिए। और ये कोई छोटी बात नहीं है। मैंने कल ही आप सभी से कहा था कि Golden Globe Awards ऑस्कर्स के बाद में उन्हें सबसे ज़्यादा प्रतिष्ठित पुरस्कार माना जाता है और उसमें दो नॉमिनेशंस मिलना, वो भी बेस्ट फॉरेन फिल्म का एक और दूसरा Best Original Song, दो नॉमिनेशंस मिले हुए थे। ये नॉमिनेशन मिलना भी कोई छोटी बात नहीं है। और RRR को ना केवल नॉमिनेशन मिला पर उनमें से एक अवार्ड भी RRR ने जीता है। सर्वप्रथम तो SS Rajamouli जी को, MM Keeravani जी को, Ram Charan जी, Jr NTR जी और पूरी ही RRR की टीम को ढेर सारी बधाइयाँ, ढेर सारी। और आने वाले जितने भी अवार्ड फंक्शंस हैं उन सभी के लिए, सभी के लिए ढेर सारी शुभकामनाएं। देखिए वैसे कल रात को मुझे इतना पूरा विश्वास था कि ये दोनों के दोनों ही अवार्ड्स ये फिल्म जीतने वाली है और इसी कारण से मैंने इतने विश्वास के साथ कल कहा था कि RRR आज इतिहास रचने वाली है। पर बेस्ट फॉरेन फिल्म का अवार्ड RRR नहीं जीत पाई। इस बात का थोड़ा सा मुझे दुख है क्योंकि RRR पूर्ण रूप से ये अवार्ड डिजर्व करती थी। पर चलिए, Best Original Song का अवार्ड मिला और पूरा के पूरे वेस्टर्न वर्ल्ड को ही हमने देखा हुआ है कि किस प्रकार से RRR ने जकड़ लिया है। पूरे वेस्टर्न वर्ल्ड को ही नहीं तो पूरे दुनिया को ही इस फिल्म ने <laughs> पूरा हिला कर रख दिया है। और ये अभी पुरस्कार मिलने के बाद में मोदी जी ने भी सभी को बधाई दी है। मोदी जी ने लिखा है कि ये एक बहुत ही विशेष खास ऐसी उपलब्धि है। MM Keeravani, प्रेम रक्षित, काल भैरव, चंद्र बोस, राहुल सिपलीगुंज, इन सभी को बधाई। मैं SS Rajamouli, Jr NTR, Ram Charan और RRR मूवी की पूरी टीम को भी बधाई देता हूं। इस प्रतिष्ठित सम्मान ने हर भारतीय को बहुत ही अधिक गर्व गौरवान्वित किया है और ये पूरे देश के लिए ही बहुत बहुत गर्व की बात है। और सबसे ज़्यादा गर्व की बात इसलिए है क्योंकि देखिए RRR कोई वो सो कॉल्ड ऐसी आर्ट हाउस टाइप फिल्में नहीं है जिनको ज़बरदस्ती जो लेफ्टिस्ट है, वामपंथी है या लिबरल्स है या एलिट क्रिटिक्स हैं, जिन फिल्मों को ज़बरदस्ती जनता पर थोपने का जो प्रयास करते हैं ना, उस कैटेगरी की ये फिल्म नहीं है। ये बात सबसे ज़्यादा अंदर एक सुखद अनुभव देती है। और ऊपर से Naatu Naatu इस सॉन्ग का Best Original Song का अवार्ड उसे मिलना, इसमें एक विशेष बात और भी आप देखिए कि ये एक ऐसा सॉन्ग है जिसमें कोई सो कॉल्ड वो वेस्टर्न डांस स्टेप्स वगैरह नहीं है, इसमें प्योर देसी नाच है, वो भारतीयता आपको इस गाने में देखने को मिलेगी। ऊपर से जो एक पश्चिमी पात्र है जो अपना बहुत वेस्टर्न जो अलग अलग डांस फॉर्म्स है उनके नाम वगैरह वो लेकर बताता है, और इसके बाद में उसे देसी नाच, देसी नाच उसे सिखाया गया है। पश्चिमी जो डांस फॉर्म्स वगैरह उनके प्रति कोई ऑब्सेशन इसमें कहीं पर भी दूर दूर तक भी नहीं है, उल्टा उन्हें ही देसी नाच सिखाया गया है। ये इसकी सबसे खास बात है। और इससे बॉलीवुड को ये सीखने की आवश्यकता है कि ये बॉलीवुड के जो बड़े बड़े सो कॉल्ड बड़े बड़े डांसर्स वगैरह हैं ना, जो वेस्टर्न डांस वगैरह को पूरा उसमें ही डूब गए हैं। आप देख लीजिए भारतीय गाने, जितने भी भारतीय, भारत के जितने भी प्राचीन नृत्य के जो भी जितनी भी कलाएं हैं, पिछली बार आपने किस भारतीय, किस बॉलीवुड की फिल्म में आपने आपने किसी भारतीय नृत्य के प्रकार को आपने देखा, किसी इंडियन डांस फॉर्म को आपने किसी में देखा हो, आपको याद आ रहा है? दूर दूर तक भी मुझे तो नहीं याद आ रहा कि मैंने किसी बॉलीवुड की फिल्म में वो देखा हो। तो एक तो बॉलीवुड पूरी तरीके से एक वेस्टर्न माइंडसेट तो उनका है ही भाई, वो अपने आप को जिस इंडस्ट्री का कहते हैं, अपने आप को हिंदी फिल्म इंडस्ट्री का कहते हैं, पर हिंदी में बात तक नहीं कर पाते इनके एक्टर्स। हाँ, तो ऐसे तो इनके हाल है, जिस लैंग्वेज के अपने आप को जिस इंडस्ट्री का ये कहते हैं उस भाषा में तक ये बात नहीं कर पाते। इनके डांस फॉर्म्स आप देख लीजिए, इनका म्यूजिक आप देख लीजिए, पूरी तरीके से ये वेस्टर्न हो चुके हैं। RRR के गाने आप देखिए, मूल गाने तो तेलुगु में तो है ही, पर उनका जो हिंदी वर्जन भी अगर आप सुनेंगे ना, उनमें किस प्रकार से शुद्ध हिंदी का, संस्कृत का कैसे प्रयोग किया गया है आप देखिए, कि डबिंग भी कितनी सुंदरता से की गई है। और Naatu Naatu ये सॉन्ग भी आप, मैंने जैसा कि कहा कि पूरा वेस्टर्न वर्ल्ड इस इस गाने पर नाचा है थिएटर में। आपने सोशल मीडिया पर या RRR मूवी का जो ऑफिशियल जो Twitter हैंडल है वहाँ पर जाकर आप ये सारे वीडियोस देख सकते हैं कि किस प्रकार से थिएटर में भारतीय दर्शक नहीं, भारतीय मूल के दर्शक नहीं, बाहर के दर्शक किस प्रकार से इस गाने पर वो थिरके हैं, कैसे नाचे हैं। और जे जे अब्राम्स, जिन्होंने मिशन इम्पॉसिबल थ्री या स्टार वॉर्स की भी दो फिल्मों को उन्होंने डायरेक्ट किया हुआ है, हाँ, इतने बड़े डायरेक्टर, उन्होंने इस फिल्म को इंट्रोड्यूस कराया। अभी कल या परसों ही वो वीडियो भी सोशल मीडिया पर आप सभी मित्रों ने देखा ही होगा। तो ये ये Naatu Naatu इस गाने को ये अवार्ड मिलना, ये पूरे के पूरे बॉलीवुड के मुंह पर एक करारा तमाचा है, एक बहुत ही बड़ा करारा तमाचा है। और उससे भी बड़ा करारा तमाचा ये है कि इस अवार्ड फंक्शन में SS Rajamouli जी अपने वे अपनी धर्मपत्नी के साथ में वहाँ पर गए हुए थे। और आप देखिए पूरी भारतीय वेशभूषा में, पूरी की पूरी भारतीय वेशभूषा में वे वहाँ पर गए थे। अपने अपनी अपनी पहचान पर, अपने कल्चर पर कितना गर्व है उन्हें।
नहीं तो जैसा कि मैंने कहा, बॉलीवुड की ये so called star, so called celebrities, Bharat में रहकर जिस इंडस्ट्री का खुद को कहते हैं उस भाषा में तक बात नहीं करते, ये उस भाषा में तक बात नहीं करते। शर्म आती है इन्हें, शर्म आती है। हाँ, वो और खुलकर ये कहते भी है कि डाउन मार्केट फील होता है इन्हें, हिंदी में बात करने में डाउन मार्केट फील होता है। ये तो मानसिकता है बॉलीवुड के इन सो कॉल्ड स्टार्स की। और अपने आप को खुद ही अपनी पपेट मीडिया का यूज़ करके, एलिट क्रिटिक्स का यूज़ करके अपने आप को उपाधियां देकर रखी इन्होंने कि भाई हम किंग और ये, ये भाई और ये बादशाह और ये महानायक, अपने आप को ही उपाधियां दे करके रखी है। और केवल यही नहीं, किस कोई एक मैगजीन जिसका किसी ने आज तक नाम भी नहीं सुना हुआ होता, उनकी टॉप फिफ्टी की लिस्ट में <laughs> बॉलीवुड के कथित स्टार्स और कथित सेलिब्रिटीज़ का नाम आ जाता है तो खुद को ये ग्लोबल स्टार मानने लग जाते हैं। पर आज सही मायने में भारत से बाहर अगर किसी को पूछा जाए, पूरे वेस्टर्न वर्ल्ड में अगर किसी को पूछा जाए कि भाई भारतीय सिनेमा का चेहरा कौन है, तो एक ही नाम उनके मुंह पर आएगा, एक ही नाम वो कहेंगे और वो है SS Rajamouli. तो जैसे कि मैंने कल भी कहा था कि सही मायने में भारतीय सिनेमा का अगर किंग कोई है, किसी को कहा जाना चाहिए, तो वो SS Rajamouli जी ही है, जो अपनी सभ्यता के साथ में, अपनी संस्कृति के साथ में, अपनी परंपराओं के साथ में, अपने कल्चर के साथ में जुड़े रहते हैं, उन्हें किस प्रकार की सफलता मिलती है ये RRR ने दिखा दिया है। और अपने कल्चर से, अपनी सभ्यता से, अपनी संस्कृति से दूर जाकर अपने आप को so called liberal woke mindset में जब कोई व्यक्ति ढाल लेता है तो उसके हालात क्या होते हैं, या आज आप बॉलीवुड के हालात देखकर हम समझ सकते हैं। बाकी दोस्तों, आप इस पूरी न्यूज़ को सुनकर कितने ज़्यादा प्रसन्न हैं, मुझे आप नीचे कमेंट सेक्शन में अवश्य बताना। ये वीडियो देखने के लिए आप सभी मित्रों का बहुत बहुत धन्यवाद। जय श्री राम, वंदे मातरम।